बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग और कैसा गुजरा आपका रमज़ान? I hope से आप, आपका रमज़ान बहुत अच्छा गुजर रहा होगा और आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज की वीडियो जी Eid की ड्रेस डिज़ाइनिंग पर है और आज की वीडियो में कुछ आपको आपको आइडियाज़ दूंगी कि किस तरह से आप अपने Eid के जो सिंपल आउटफिट्स हैं या सादे लॉन के सूट हैं उनको किस तरह से थोड़ा सा फैंसी टच दे सकते हैं, थोड़ा सा Eid का उसको जो है वो टच दे सकते हैं, क्योंकि Eid पे ना सिंपल ड्रेसेस उस तरह से बिल्कुल थोड़े से बोरिंग बोरिंग से लगते हैं। तो अगर थोड़ी सी उसके ऊपर मेहनत कर ली जाए तो ज़रूरी नहीं है कि आप सात आठ हज़ार का जोड़ा ही ख़रीदेंगे या कढ़ाइयों से भरा हुआ ही जोड़ा ख़रीदेंगे तो ही आप Eid पे अच्छे लगेंगे, तो ऐसा नहीं है। ये जो सूट है ये एथनिक की एथनिक की सेल से लास्ट ईयर मैंने लिया था और ये देखें इसके साथ मैं ये वाली डोरी लेकर आई थी और इस डोरी को मैंने स्पेशली ये देख के लिया था कि इसको किसी भी शेप में मोल्ड किया जा सकता है। मतलब अगर आप वैसे फ़्लैट कोई डोरी लेंगे ना तो वो गोलाई में मुड़ना उसका थोड़ा सा मुश्किल होता है। तो ये डोरी मैंने स्पेशली ये देख के ली थी कि ये गोलाई में आसानी से जो है वो मुड़ रही है, आप जिस शेप में इसको मोड़ना चाहें आप इसको मोड़ सकते हैं गोलाई में या ट्रायंगल शेप में या किसी भी शेप में जिस तरह से आपके सूट पे डिज़ाइनिंग हुई हुई है। तो ये सूट मेरी मदर ने मुझे स्टिच करके दिया है और इसके ऊपर इस तरह से गोलाई वाला जो डिज़ाइन आजकल चला हुआ है वो उन्होंने दामन पे, स्लीव पे और उसके गले पे किया हुआ है। तो उसके गले पे मैंने छोटे टेसल्स में लेके आई थी, मैंने लास्ट वीडियो में आप लोगों को दिखाए थे। तो ये टसल्स मैंने इसके गले पे लगा लिए थे और फिर मैंने सोचा कि कुछ इसके ऊपर इस तरह से गोटे से किया जाए। तो मैं अब ये सोच रही थी डिज़ाइनिंग, और आप देखें इस तरह से ना अगर आपके सूट इस तरह से स्टिच हुआ हुआ है तो आप इसके बीच में से भी इस तरह डोरी लगा सकते हैं। तो खैर मैंने सोचा कि मैं इस तरह से लगाती हूँ और सुई धागे से ही मैं लगा रही हूँ। तो इस तरह से अगर आपके पास भी स्टिच आपका लॉन का सूट पड़ा हुआ है और आप चाह रहे हैं कि उसको आप थोड़ा सा फैंसी टच दे दें, थोड़ा सा उसको Eid का आउटफिट ताकि लगे कि Eid का आउटफिट है, थोड़ा स्पेशल होना चाहिए ना Eid के आउटफिट में, तो थोड़ा सा वो स्पेशल लगे, थोड़ा सा वाव टच आ जाए उसके अंदर, तो आप इस तरह से ये डोरी लेके सिंपली थोड़ी सी मेहनत करके आप इस पर लगा सकते हैं। और मैं ये सोच रही थी जिस तरह के केसरिया के आउटफिट्स में गोटे की छोटी छोटी पत्तियों का काम हुआ हुआ होता है ना, वो पत्तियाँ भी मैं लेकर आऊँ उस पर लगाऊँ, लेकिन कोविड की वजह से निकलना घरों से उस तरह से नहीं हो रहा, तो जो चीज़ें मेरे पास पड़ी थी वही फिर मैंने इस पर यूटिलाइज़ की, मतलब जो मैं ले आई थी। तो ये डोरी और ये टेसल्स मेरे पास पड़े हुए थे तो उन्हीं को मैंने यूज़ करके इस ड्रेस को थोड़ा सा चेंज किया, इसकी लुक को थोड़ा सा फैंसी टच दिया ताकि ये थोड़ा सा Eid Eid का आउटफिट लगे। तो खैर ये इसकी जो है वो डिटेलिंग है, इस पर मैं ये डोरी लगा रही हूँ और लगा के आप उसको आपको इसकी फ़ाइनल लुक भी दिखाती हूँ। और ये पूरा अच्छा खासा गोटा मैं ले आई थी और ये होता भी बड़ा सस्ता है, दस रुपये दस रुपये गज़ मुझे मिला था और तो फिफ्टी का मैं पाँच गज़ ले आई थी और पाँच गज़ में ही जो है वो मेरा काम हो गया था। स्लीव पे भी लग गया और चाकों पे, सॉरी जो दामन है उस पर किस तरह से मैंने लगाया, स्लीव पे किस तरह से लगाया वो भी मैं अभी दिखाती हूँ। तो ये वो डोरी है और ये आपको सिल्वर कलर में भी मिल जाएगी, आपको जो है वो डार्क जो ब्राउनिश सा रस्ट सा कलर होता है ना, रस्ट कलर में भी मिल जाएगी और इवन ये कलर्स में भी अवेलेबल होती है। और बस इसकी थोड़ी सी ये होती है कि इस तरह से इसके ना धागे निकल रहे होते हैं साइडों से, तो उस पर मैंने गिरा लगाई हुई है। खैर तो अब ये इसके दामन की डिटेलिंग है, दामन पे भी इस तरह से डिज़ाइन बना हुआ था, वही गोलाई में जो बुकरम का वर्क होता है वो हुआ हुआ था। तो इसके ऊपर भी मैं अब सोच रही हूँ कि किस तरह से लगाऊँ।
तो पहले मैं सोच रही थी पूरे ऊपर से जो इसकी जो कलियाँ टाइप सी आ रही हैं उसके ऊपर लगा लूँ, फिर मैं सोच रही थी कि जो बाउंड्री है, ये जो ऑरेंज वाली चीज़ इसके बीच में बनी हुई है, इसकी जो बाउंड्री है, इसकी बाउंड्री पे लगाऊँ, फिर थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो जाता क्योंकि उसके जो किनारे हैं ना, उसके धागे बहुत ज़्यादा निकलते हैं। फिर मैं सोच रही थी ये जो पत्तियाँ बनी हुई हैं, इस पर छोटी छोटी जो गोटे की पत्तियाँ बनी बनी हुई मिलती हैं, वो मैं लगा लूँ तो ज़्यादा प्यारा लगेगा। फिर मैंने सोचा कि कुछ ज़्यादा ही ओवर हो जाएगा अगर इस पर बहुत ज़्यादा गोटे की पत्तियाँ शत्तियाँ लगा दी और इस्त्री करना भी ना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। तो डिज़ाइनिंग करते हुए ना लॉन के ड्रेसेस पे ये भी अपने माइंड में रखा करें कि उसके ऊपर फिर आपने इस्त्री भी करनी होती है, क्योंकि लॉन के ड्रेसेस में उस तरह से ना उसकी ऐसी फॉल नहीं होती। तो जब धुल के, धुल जाते हैं ड्रेसेस तो उनको फिर इस्त्री करना मुश्किल हो जाता है। अगर आप उसके ऊपर शीशे वीशे लगा लेंगे या फिर आप उसके ऊपर ओवर कुछ डिज़ाइनिंग वगैरह कर लेंगे तो ये चीज़ भी अब माइंड में रखा करें कि लॉन के जो ड्रेसेस हैं उनकी उन पर फिर इस्त्री भी आपने करनी है बाद में। तो ये है जी ड्रेस की ओवरऑल लुक और इसको मैंने इसके ऊपर सारा कुछ लगा लिया है। टेसल्स तो मैंने पहले ही लगा लिए थे और ये गोटा लगा दिया। आप देखें कितना प्यारा लग रहा है ये और एकदम से इसकी जो लुक है वो चेंज हो गई ड्रेस की। सिंपल सा जो ड्रेस था ऑब्वियसली क्योंकि गर्मी होगी Eid पे और अब तो घरों में ही रहना है, कुकिंग शुकिंग भी करनी होगी, तो लॉन के ड्रेसेस ही चलेंगे लाजमन लाजमन। तो लॉन के ड्रेसेस को भी आप जो है वो इस तरह से चेंज कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि कढ़ाइयों शढ़ाइयों वाले ड्रेसेस ख़रीदे जाएँ Eid के लिए बड़े हैवी किस्म के, और कढ़ाइयों वाले ना ज़्यादा गर्मी में उस तरह से पहने ही नहीं जाते। जब ज़्यादा गर्मी होती है और स्पेशली आपने किचन का काम शाम भी करना होता है ना, तो फिर तो कढ़ाई जो है ना वो बहुत ही बुरी लग रही होती है ड्रेसेस पे। तो मैंने इस दफ़ा ना कोई कढ़ाई वाला उस तरह से सूट नहीं लिया। मैंने इस Eid के लिए कोई ड्रेस ख़रीदा ही नहीं स्पेशली इस दफ़ा, क्योंकि लास्ट ईयर ही ऑलरेडी मैंने जो इनकी सेल्स लग, लगी थी उनसे काफ़ी ड्रेसेस ले लिए थे, तो उन्हीं को मैंने जो है वो स्टिच करवाया। तो ये आप देखें दामन कितना खूबसूरत लग रहा है, कितना प्यारा लग रहा है। और ये पीछे मैंने नहीं लगाया क्योंकि डोरी इतनी थी, पाँच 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 गज़ या पाँच मीटर थी। तो ये मैंने इसकी फ्रंट के दामन पे पूरा पूरी आ गई और इसकी स्लीव्स पे इस तरह से कर दी डिटेलिंग। तो कितना प्यारा ये ड्रेस है और कि, किस तरह से इसकी जो लुक है वो चेंज हो गई है, बहुत अच्छा लग रहा है क्योंकि इसके दुपट्टे में ना थोड़ा सा फैंसी टच था। अभी आने वाली नेक्स्ट वीडियोस में मैं इंशाल्लाह आपको पूरा ये इसका दुपट्टा शपट्टा भी दिखाऊंगी। इस वीडियो में खैर मैंने सिर्फ जो है वो डिज़ाइनिंग पे फोकस किया है। तो ये देखिए आप, बड़ा ही प्यारा सा इसका कलर कॉम्बिनेशन है पीच और पिंक का। और ये इसकी शलवार पे भी मैंने ये पट्टी लगवाई क्योंकि मेरे काफ़ी पिंक ड्रेसेस हो गए थे, तो मैंने कहा कि शलवारें जो हैं फिर वो मिक्स हो जाती हैं बाद में आपस में, तो इसके ऊपर मैंने ये लगवा लिया कपड़ा। और अब मैं सोच रही हूँ कि अगर मुझे टाइम मिला या ग्रॉसरी शॉपिंग वगैरह के लिए मैं गई, मौका मिला मुझे, तो इस तरह की थोड़ी सी डोरी और ला के मैं शलवार पे भी लगा लूँगी। तो आप लोगों का क्या ख्याल है, शलवार पे लगाना चाहिए ये गोल्डन वाली डोरी या फिर रहने दूँ ऐसी सिंपल? तो और ये भी ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसा लगा ये ड्रेस जो है वो, थोड़ा सा इसको चेंज करने का जो आइडिया है वो आपको कैसा लगा। अच्छा जी, उसके बाद अब ये अब चलते हैं ड्रेस नंबर टू की तरफ़ और ये ड्रेस नंबर टू जो है वो ये भी निशात लीलन का है और ये मैंने टू पीस लिया था, इसके साथ शलवार मैंने मैचिंग ले ली और अच्छा जी, एक ही शॉप पे मेरा जाना हुआ जो घर के करीब मार्केट में शॉप है तो वहाँ मैं गई तो मुझे इस तरह के बटन्स नहीं मिल रहे थे। ये लेस लकीली मैंने लेस जो है ना पहले ले ली थी ये वाली लेस तो ये मैंने जो है वो मंगल बाज़ार से ली थी ये वाली लेस, मुझे बहुत अच्छी लगी थी। स्पेशली लॉन के ड्रेसेस के लिए बहुत अच्छी है इस तरह का वर्क अगर आप दर्जी से करवाएँ ना तो बड़ा महँगा होता है। तो खैर बटन मैच नहीं हो रहे थे तो मैंने जो है वो सोचा कि बजाय इसके मैं कहीं और कुछ और दुकानों के या मार्केटों के चक्कर लगाऊँ तो मैंने वही बटन ले लिए। I think five rupees का एक बटन था ये तो ये मैंने लिया और इसके ऊपर फिर मैंने नेल पेंट करके ना इसको बिल्कुल <laughs> मैचिंग का बना लिया अपने सूट के साथ। तो ये भी जो है वो इस तरह के काम भी मैं कर लेती हूँ। तो अगर आपके भी किसी सूट के साथ ना बटन्स मैचिंग नहीं मिल रहे तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, थोड़े हल्के कलर के बटन ले लें और उसके ऊपर थोड़ा सा जो है वो मैचिंग कलर का नेल पेंट मार के तो आप बटन इस तरह से चला सकते हैं। और धुलने के बाद ना ख़राब नहीं होते। तो खैर ये आप देखें इस बटन्स में से बीच का जो पार्ट है वो मैंने निकाल के उसको नेल पेंट करके तो कितने अच्छे तरीके से मैच हो गया है वो इसके साथ। अच्छा तो मोतियों की जो लड़ियाँ होती है ना वो मिलती हैं जो किसी भी लेस वाली शॉप से ना मोती की जो छोटे छोटे मोती होते हैं या बड़े साइज़ के, किसी भी साइज़ के मोती हैं, उनकी लड़ियाँ मिलती हैं। तो I think eighty rupees की मैंने ये लड़ी ली थी और उसके अंदर काफ़ी सारे इस तरह के पिंक मोती थे। वाइट वाला भी मैंने लिया था, ब्लैक वाला भी लिया था। तो पिंक वाला ये मेरे पास पड़ा हुआ था और ये लेस मैंने लगवा ली, ड्रेस स्टिच होके आ गया। तो उसके बाद मैंने सोचा कि इसको भी ना थोड़ा सा फैंसी टच देते हैं या या मतलब ये मेरे पास मोती पड़े हुए थे तो मैंने रख के देखे, बहुत प्यारे लगे। इस तरह की लड़ियों की फॉर्म में आती है ये और फिफ्टी टू एटी रुपीज़ में आपको ये लड़ी मिल जाएगी कलर के ऊपर ना मतलब वाइट और ब्लैक जो है वो सस्ती होती है और जो कलर्ड वाली होती है ना वो थोड़ी सी मतलब एटी की होती है। तो ये लड़ी मैंने ली थी और इसमें से एक एक मोती निकाल के एक एक मोती मैंने लगाया और खैर अच्छा टाइम पास भी हो गया और <laughs> जो ड्रेस है उसकी लुक भी बहुत ज़्यादा चेंज होगी। तो गला ये है, अभी इसके ऊपर मैंने बटन्स नहीं लगाए और इसके ऊपर मैंने मोती भी, भी नहीं लगाए। तो ये देखें सिंपल भी काफ़ी अच्छा लग रहा है क्योंकि इसकी लेस जो है वो बहुत प्यारी है। ये लेस भी जो है वो मुझे काफ़ी रीज़नेबली प्राइस में मिल गई थी, रीज़नेबल प्राइस में मिल गई थी। I think ये भी फोर्टी फोर थर्टी या फोर्टी रुपीज़ गज थी। तो मैंने दामन के फ्रंट और बैक पे अगर लगा ली और स्लीव्स पे लगा ली और गले पे लगा ली। तो अब ये देखें इसके ऊपर मोती लगा के ये ज़्यादा प्यारा लग रहा है, बनिस्बत मोती नहीं लगे हुए थे तो वो थोड़ा सा सिंपल सिंपल सा लग रहा था। प्यारा तो पहले भी लग रहा था लेकिन जब मोती लग गए तो उसकी लुक एकदम से इन्हेंस हो गई है और ज़्यादा जो है वो प्यारा हो गया। तो आप लोगों का क्या ख़्याल है, मोती लगा के ज़्यादा अच्छा लग रहा है या मोतियों के बगैर ही अच्छा लग रहा था? तो खैर मुझे मोती के साथ ज़्यादा प्यारा लग रहा है। और इस तरह की अगर आप डिज़ाइनिंग वगैरह दर्जी को करने को कहें ना, गोल कपड़े से करने की डिज़ाइनिंग, तो वो काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव बना देते हैं उसको। आ, मैंने जो अपना सूट सिलवाया था फ़िरोज़ी वाला विंटर में, उसके ऊपर मैंने कपड़े से कराई थी डिज़ाइनिंग, तो वो बारह सौ से सिलाई दर्जी ने बढ़ा के अठारह सौ कर दी थी। मतलब छोटा सा काम भी करने को दर्जियों से काफ़ी ज़्यादा फिर उस तरह से वो सिलाई मांग लेते हैं। अठारह सौ रुपये सिंपल सूट की उसने सिलाई, सिंपल नहीं सॉरी, इस डिज़ाइनिंग के साथ उसने मेरी सिलाई मांगी थी।
तो लेस जो है वो काफ़ी सस्ती पड़ जाती है। तो ये देखें, गला कितना प्यारा लग रहा है इसका तैयार होके, मुझे बहुत अच्छा लगा इसका गला। और इस तरह से बटन्स भी मैंने लगा लिए, उसके ऊपर सारे मोती भी लगा लिए। थोड़ी सी मेहनत लगी, थोड़ी सी मेहनत कर लें अपने ड्रेसेस पे तो उनकी लुक जो है वो आप देखें किस तरह से फिर चेंज हो जाती है। बने, बजाय इसके कि सिंपल लॉन के ड्रेसेस को आप सिंपल ही रहने दें और सिंपल ही पहन लें बोरिंग <laughs> तो आप उसको थोड़ा सा चेंज कर सकते हैं। और उसके ऊपर लेसेस लगा लें, मोती लगा लें, टसल्स लगा लें, उसके ऊपर गोटा लगा लें, गोटे के फूल लगा लें, गोटे की पत्तियाँ लगा लें, या फिर उसके ऊपर जो शीशे आजकल बने बनाए मिल रहे हैं ना, मिरर वर्क काफ़ी इन हुआ है तो शीशे भी आप लगा सकते हैं, लेकिन शीशे लगाते हुए बस यही सोचिएगा कि पूरी अगर शर्ट पे आप लगाएंगे तो फिर आपने इस्त्री भी करना है उसको बाद में। तो ये दामन पे इस तरह से मोती लगे हुए हैं, इसको इस्त्री करने में भी कोई मसला नहीं होगा इन मोतियों की वजह से, क्योंकि दामन पूरा जो है वो फ़ारिग है, उस पर मतलब इस्त्री ईज़िली हो सकती है। तो पाइपिंग मैंने पीच कलर की इस पर करवाई और ये लेस इसके साथ आप देखें कितनी प्यारी मैच हो गई है और जो मोती लग के कितनी जो है वो इसकी लुक कम्प्लीटली चेंज हो गई है और थोड़ा सा फैंसी टच आ गया है सूट में। तो ये जी इसका दामन है और आप देखें कंप्लीट होके कितना प्यारा लग रहा है। और मोती जितने छोटे हैं ना उतने ही, जितने छोटे हो ना उतने ही ज़्यादा प्यारे लग रहे हैं और ये लेस भी बहुत खूबसूरत है। सिंपल डोरियों से बनी हुई है। अगर आपके पास कहीं डोरी से बनी हुई लेस इस तरह की नहीं आपको मिल रही तो आप इस तरह की डोरी लेके ना, डोरी भी काफ़ी सस्ती मिल जाती मिल जाती है, पाँच दस रुपए की पूरी लच्छी मिल जाती है इस, इस वाली डोरी की। तो आप ये लेस इस तरह से ख़ुद भी थोड़ी सी मेहनत करके ख़ुद भी बना सकते हैं। तो खैर ये है जी इसके साथ प्लेन शलवार, और शलवार ही स्टिच करवाई है मैंने। तीनों जो आउटफिट्स आज आपको दिखा रही हूँ, लग <laughs> इत्तफ़ाकन तीनों की मैंने शलवारें ही स्टिच करवाई हैं। तो ये आप देखें जब दामन पे जो वर्क हुआ हुआ है ना वो शलवार के साथ पहन के कितना प्यारा लगेगा और इसका गला कितना अच्छा लग रहा है। इस सूट का गला ना बहुत ही प्यारा लग रहा है मुझे। आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको इस सूट की डिज़ाइनिंग कैसी लगी। और शिफॉन जॉर्जेट का इसके साथ दुपट्टा था, तो दुपट्टे मैंने इस वीडियो में खैर नहीं दिखाए। अच्छा थर्ड सूट है ये भी जो है वो इत्तफ़ाक़न <laughs> निशात लीलन का ही है। अच्छा जी आज हाँ जी दो आउटफिट्स निशात लीलन के और पहला वाला जो है वो एथनिक का था। तो इसके ऊपर मैंने बस जस्ट कुछ नहीं किया ज़्यादा, इसके ऊपर जस्ट मुझे ये लेस बहुत अच्छी मिल गई थी और वो लेस लगाई है पाइपिंग गले पे लगवा के। तो जी इसके ऊपर पर्ल्स मैंने लगा दिए तीन तीन करके। और ये पर्ल्स ना मेरे किसी स्वेटर <laughs> मेरा ख़राब हो गया था कोई, उस स्वेटर पे से उतरे थे तो मैंने वो उतार के रख लिए थे, काफ़ी अच्छे वाले पर्ल्स हैं ये। तो वो मैंने इसके ऊपर तीन तीन करके लगा दिए फासले फासले से। और ये देखें कितना प्यारा लग रहा है इसका गला। और आजकल ना शटल की लेसेस बहुत ज़्यादा इन हुई हुई हैं और शटल की लेसेस इन होने के साथ साथ मार्केट में उसके ना बहुत ही प्यारे प्यारे डिज़ाइन आए हुए हैं। तो जो शॉप मैंने आप लोगों के साथ शेयर की थी ना जी टेन मरकज़ में जो शॉप है लेसेस की, जी टेन मरकज़ में बहुत अच्छी अच्छी शॉप्स और भी हैं, लेकिन सबसे अच्छी शॉप जो है ना वही वाली है जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर की थी। तो वहाँ से मैंने ये लेस ली थी।
और फिफ्टी रुपीज़ गज़ थी, पचास रुपये गज़ थी ये। तो मैंने इसके स्लीव पे भी लगाई, दामन पे भी लगाई और गले पे भी लगवा ली और ये काफ़ी प्यारी, इसमें काफ़ी ज़्यादा कलर्स थे। और शटल की लेसेस का ये फ़ायदा होता है, एक तो चुभती नहीं है, दूसरा ये कि ख़राब नहीं होती और तीसरा ये कि इकोनॉमिकल भी होती हैं, सस्ती होती हैं काफ़ी। तो ये जी इसके साथ मैंने मैचिंग का, इसके साथ ना निशात दिलन पे वाइट ट्राउज़र था, फ्रीडम टू बाय वाले सेक्शन से लिया था तो वाइट ट्राउज़र था, वो मैंने नहीं लिया था इसके साथ तो मैंने पर्पल ट्राउज़र्स के, पर्पल शलवार मैंने लता से इसके लिए ले ली। तो ये आप देखें लेस किस कदर खूबसूरत है, कितनी प्यारी है। तो अगर आपको उस तरह की लेस मिल जाती है तो फ़ायदा हो जाता है, क्योंकि दर्जी ना इस तरह का अगर कपड़े से आप बनवाएँ तो एक तो कपड़ा आप ख़रीदें, फिर उसके बाद दर्जी के जो फिर नखरे हैं वो भी देखें, क्योंकि दर्जी जो है ना थोड़ा सा भी काम करना हो ना, थोड़ी सी डिज़ाइनिंग करनी हो तो या तो जानबूझ के उसको ख़राब करके दिल ख़राब करते हैं या फिर बहुत ज़्यादा पैसे जो हैं वो उसके मांगते हैं। तो ये जी बस सिंपल लेस लेके सिंपल लेस लगा दी और जो पाइपिंग मैंने इसके चौकों पे करवाई है ना लॉन के सूटों के चौकों पे मैं पाइपिंग ज़रूर करवाती हूँ क्योंकि फिर पहनते उतारते वो तो चौकों से ना फटना शुरू हो जाते हैं। तो जो इसके चौकों पे मैंने पाइपिंग करवाई है, ये वाली रेड सिल्क की पाइपिंग ना, सिल्क वाली पाइपिंग भी आजकल आई हुई है और सिंपल पाइपिंग भी मिलती है। तो सिल्क वाली मैंने लेके इस पर लगाई है क्योंकि जो सिल्क का कलर है ना वो उसके साथ लेस के साथ बड़ा अच्छा लग रहा था। लेस भी जो है वो सिल्की धागे की होती है ना, तो वो पाइपिंग जो है वो मैंने डबल करके इसके गले पे लगवा के तो उसके चारों दोनों तरफ जो है वो लेस लगवा दी और बीच में जो है वो ऐसी पर्ल्स लगा दी। तो आप देखें कितना सूट जो है वो एकदम से उसकी लुक चेंज हो गई। तो होप्स आप लोगों को ये तीनों के तीनों डिज़ाइन अच्छे लगे होंगे और आपको कुछ थोड़ी सी।